और उसके बाद में अगर इस एक्ट की बात करते हैं, ये जो Banking Regulation Act 1949 है पूरे इंडिया में इंप्लीमेंट होता है, extend to the whole of India, यानी ये एक्ट पूरे भारत में लागू होता है इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर। अगर हम यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर की बात करते हैं तो ऐसे बहुत सारे एक्ट थे जो जम्मू एंड कश्मीर में इंप्लीमेंट नहीं होते थे, लागू नहीं होते थे, जिसकी वजह से, क्योंकि वहाँ पर आर्टिकल 370 लागू था, जिसकी वजह से वहाँ पर बहुत सारे एक्ट इंप्लीमेंट नहीं हो पाते थे। लेकिन जब से यहाँ पर आर्टिकल 370 रिमूव रिमूव हुआ है, तब से बहुत सारे जो एक्ट हैं वो जम्मू कश्मीर में इंप्लीमेंट हो गए हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। भार्गव, हम यहाँ पर जो Banking Regulation Act है उसके तीन पार्ट लेकर आने वाले हैं। ये Part-1 है, इसके बाद Part-2 आएगा और पार्ट 3 आएगा, और उसके जो पॉसिबल, जो भी पॉसिबल एमसीक्यू बन सकते हैं, क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो भी हम आप सभी के साथ में डिस्कस करते जाएंगे। चलिए, श्वेता बोल रही है साउंड बहुत कम है, ठीक है, टेक्निकल टीम थोड़ा सा साउंड बढ़ा दीजिए जिससे सभी को यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है वो मिलती रहे। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले जो वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पर सेक्शन है, ये तो सभी के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। क्यों क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो पीओ की तैयारी कर रहे हैं, क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं, या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एनबीएफसी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या JAIIB CAIIB की तैयारी कर रहे हैं, या बैंक प्रमोशनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, और यहाँ पर या किसी एग्जिस्टिंग बैंकर से पूछ लिया जाए कि क्या आप डिफाइन कर सकते हैं एक word, what is bank, bank क्या होता है और बैंक क्या करता है, या हम एक वर्ड को डिफाइन करना चाहें जिसका नाम है बैंकिंग, बैंकिंग क्या होता है। अब यहां पर नॉर्मल भाषा में अगर हम बोलना चाहें बैंकिंग क्या होती है या बैंक क्या होता है, तो कह सकते हैं कि बैंक एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो पब्लिक से, लोगों से करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट में या एफडी या आरडी के रूप में, जमा के रूप में, यानी डिपॉजिट में पैसा लेता है, है ना, फंड डिपॉजिट करता है। लेकिन अगर हम, और दूसरा काम क्या करता है, लोगों को जिसको जरूरत है यहां पर लोन देने का काम, यानी एडवांसेस का काम भी करता है। ये नॉर्मल भाषा में आंसर आता है। लेकिन अगर हम Banking Regulation Act 1949 की बात करते हैं तो उसके हिसाब से बैंक या बैंकिंग कंपनी क्या होते हैं या इस वर्ड को कैसे डिफाइन करेंगे, तो इसके बारे में कहां डिफाइन किया गया है, इसके बारे में section five B of Banking Regulation Act 1949 में डिफाइन कर दिया गया है। ठीक है, क्या बोला गया है, बैंकिंग क्या है या बैंकिंग का मतलब क्या है या बैंक क्या है, तो कहा गया है बैंक एक ऐसी एंटिटी है जो पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है for the purpose of lending and investment, repayable on demand और otherwise, withdrawal by cheque, demand draft और अदरवाइज। ये बातें इस सेक्शन फाइव बी में डिफाइन कर दी गई हैं, है ना। अगर हम यहां पर कहना चाहें कि what is banking, banking का मीन क्या हो जाएगा, accepting for the purpose of lending or investment of deposit of money from the public repayable on demand or otherwise, withdrawal by cheque, demand draft or otherwise। ये बात डिफाइन कर दी गई है कहां पर, सेक्शन फाइव बी में।
तो एक बात ध्यान से समझिएगा, कई कई कैंडिडेट को ये डिफरेंस नहीं आता है कि कहाँ पर आरबीआई एक्ट 1934 इंप्लीमेंट होता है और कहाँ पर Banking Regulation Act 1949 इंप्लीमेंट होता है, है ना। तो इसको एक बार ध्यान से समझिएगा, है ना। जो बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। ये एक ट्रिक है, इसको ध्यान से समझना। अगर हम यहां पर बात करते हैं किसकी, आरबीआई एक्ट 1934 की, क्योंकि कई बार ऑप्शन में ऐसा आता है आरबीआई एक्ट भी आता है, Banking Regulation Act भी आता है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट भी आता है और इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट भी आता है। तो उनमें से आपको टिक करना होता है कि राइट आंसर क्या है, ये बात कौन से एक्ट में कवर होगी। तो इन दोनों में अगर आप डिफ्रेंशिएट करना चाहें या समझना चाहें कि दोनों के बीच में अंतर क्या है, तो उसको ध्यान से समझना। यहां पर जब हम आरबीआई एक्ट 1934 की बात करते हैं तो आरबीआई एक्ट 1934 में किसके बारे में डिफाइन किया गया है, आरबीआई के बारे में। किसके बारे में बताया गया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में बताया गया है। जब भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में बात की जाएगी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एक्टिविटीज के बारे में बात की जाएगी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ऑपरेशंस के बारे में बात की जाएगी, तो वहां पर इंप्लीमेंट होता है reserve bank of India act 1934। Clear है सभी को? चलो बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में Banking Regulation Act 1949 कहां इंप्लीमेंट होता है, तो इसके बारे में ध्यान दीजिएगा, जहां पर किसी बैंक के बारे में डिस्कस किया जाता है, जहां पर भी किसके बारे में बात की जाएगी, किसी बैंक के बारे में या किसी बैंकिंग इंस्टीट्यूशन के बारे में या किसी बैंकिंग कंपनी के बारे में, है ना, उसके बारे में डिफाइन किया जाएगा, उसकी एक्टिविटीज के बारे में बताया जाएगा, उसके ऑपरेशन के बारे में जहां भी जो गाइडलाइंस इशू होंगी वो कवर होती हैं किसमें, Banking Regulation Act 1949 में। तो ध्यान दीजिएगा, Banking Regulation Act 1949 में आपको सारी चीजें बैंक के बारे में मिलेंगी, लेकिन जो आरबीआई एक्ट 1934 है उसमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में डिफाइन किया जाता है। I hope सभी को क्लियर हो गए होंगे कि दोनों के बीच में क्या अंतर होता है। चलो बढ़ते हैं आगे। भार्गव, हम यहाँ पर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के ऊपर भी जो इसके जो वीडियो हैं वो लेकर आने वाले हैं। आप चैनल के साथ में जुड़े रहिए, ठीक है। Adda247 को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना। अगर आपने सब्सक्राइब कर, कर लिया है तो डेली इवनिंग में सेवन टू एट में आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। अभी हमने आरबीआई एक्ट की बात की है, उसके बाद में हम Banking Regulation Act के बारे में बात कर रहे हैं, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के बारे में भी डिस्कस करेंगे, इंडियन स्टैम्प एक्ट के बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं, और उसके बाद हम यहाँ पर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के बारे में बात करेंगे और यहाँ पर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आप हमारे साथ में जुड़े रहिए, इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है आपको टाइम मिलती रहेगी रेगुलर बेसिस पर। चलो बढ़ते हैं आगे। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, नेक्स्ट आता है सेक्शन सिक्स, है ना। सेक्शन सिक्स क्या डिफाइन करता है, सेक्शन सिक्स क्या बताता है, सेक्शन सिक्स बताता है forms of business in which banking company may engage.
मतलब यहाँ पर क्या बोला गया है कि एक जो बैंकिंग कंपनी होती है या एक जो बैंक होता है वो किस किस तरह के बिजनेस कर सकता है। उन वैसे तो बहुत, बहुत पूरी की पूरी एक लिस्ट है बिजनेस की, उनमें से कुछ बिजनेस को मैं पिक करके लाया हूं कि एक नॉर्मल तो आप जानते ही हैं कि डेली बेसिस में बैंकिंग में जो होता है डिपॉजिट एक्सेप्ट करते हैं, लोन देते हैं, सीसी लिमिट देते हैं, ओडी करते हैं, डिमांड ड्राफ्ट बना कर देते हैं, चेकबुक इशू करते हैं, है ना, लेटर ऑफ क्रेडिट इशू करते हैं, बैंक गारंटीज इशू करते हैं, ये तो आप जानते ही हैं। मैं कुछ ऐसी चीज़ें लेकर आया हूं जो आपको और ज़्यादा यहां पर जाननी चाहिए। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं सेक्शन 6 में, तो सेक्शन 6 में बोला गया है acting as an agent for any government और local authority of any other person और पर्सन। यानी कोई भी जो बैंक है, जो बैंक है वो गवर्नमेंट के लिए या लोकल अथॉरिटी के लिए या किसी एनी अदर पर्सन के लिए या दो या दो से ज़्यादा पर्सन्स के लिए एज ए एजेंट के तौर पर काम कर सकता है, है ना। उसको यहाँ पर अलाउ किया गया है किसमें, सेक्शन 6 में, section 6 of banking regulation act 1949 में ये बात अलाउ कर दी गई है, डिफाइन कर दी गई है। उसके बाद में अगर हम सेकंड की बात करते हैं, सेकंड जो स्टेटमेंट है वो क्या बोलती है, वो बताती है effecting, insuring, guaranteeing, underwriting, participating in managing and carrying out of any issue, है ना। एनी इशू की बात क्या, क्या कर रहे हैं यहाँ पर, एनी इशू का मतलब क्या है, जब कोई भी कंपनी मार्केट में अपने शेयर्स इशू करती है, आपने नाम सुना ही होगा आईपीओ एंड एफपीओ, है ना। जब इनिशियल पब्लिक ऑफर या फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग कोई कंपनी इशू करती है, आईपीओ क्या होता है, जब भी कोई कंपनी पहली बार मार्केट में अपने शेयर्स इशू करती है तो वो क्या लेकर आती है, आईपीओ लेकर आती है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग लेकर आती है। तो यहां पर जब कोई कंपनी इशू करती है और बैंक को इसमें इन्वॉल्व करना चाहती है तो बैंक वहां पर क्या कर सकता है, effecting, insuring, guaranteeing, underwriting, participating in managing और carrying out of any issue, ये काम करने के लिए अलाउ कर दिया गया है। उसके बाद में और क्या कर सकता है बैंक जो है वो और क्या कर सकता है, बैंक को यहां पर अलाउ किया है acquisition, construction, maintenance, maintenance and alteration of any building और वर्क नेसेसरी और convenient for the purpose of company. मतलब यहां पर अपने लिए या बैंक के लिए, यहां पर कोई भी बैंक अपने लिए अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए क्या कर सकता है, कंस्ट्रक्शन का काम कर सकता है, मेंटेनेंस का काम कर सकता है, अल्ट्रेशन कर सकता है, एक्विजिशन कर सकता है। किसका, एनी बिल्डिंग या वर्क नेसेसरी कन्वीनियंट, है ना, कंपनी के लिए जहां भी वो यूज में आएगा, अपने लिए कर सकता है लेकिन किसी और के लिए ये काम नहीं कर सकता। आई होप इतनी बा-, इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, अगर कोई क्वेश्चन है तो जल्दी से मुझे बताते जाइएगा, कमेंट करते जाइए अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो।
चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन सेवन। अगर हम सेक्शन सेवन की बात करते हैं, सेक्शन सेवन में क्या बोला गया है? सेक्शन सेवन में बताया गया है use of words bank, banker, banking और बैंकिंग कंपनी। इसके बारे में बोला गया है कि ये जो वर्ड हैं कौन से, बैंक है, बैंकर है, बैंकिंग है या बैंकिंग कंपनी है, इनको कौन यूज कर सकता है? ओनली कोई बैंक या बैंकिंग कंपनी ही इन सभी वर्ड्स का यूज कर सकता है। लेकिन अगर हम किसी no company other than the banking company, banking company को छोड़कर कोई अदर कंपनी इन वर्ड्स का यूज अपने नाम में या अपने आप को प्रमोट करने के लिए यूज नहीं कर सकती, है ना। कौन से वर्ड हैं? बैंक, बैंकर, बैंकिंग या बैंकिंग कंपनी। उसके बाद में नो फर्म, इंडिविजुअल और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, कोई भी फर्म हो, कोई भी इंडिविजुअल व्यक्ति हो या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल हो, ये कोई भी इन चारों में से कोई वर्ड यूज नहीं कर सकते। कई लोग अपने आप को प्रमोट करने के लिए ना कि अपने नाम के पीछे बैंक लगा लो या अपनी फर्म, हमारी फर्म का नाम है उसके पीछे बैंक लगा दो, ये वर्ड बिल्कुल यूज नहीं कर सकते, बिल्कुल भी यूज नहीं कर सकते, क्योंकि इसको प्रोहिबिट किया गया है, इसको मना किया गया है section seven of banking regulation act 1949 में। आई होप इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन एट। सेक्शन एट में क्या बताया गया है? सेक्शन एट में डिफाइन किया गया है प्रोहिबिटिंग ऑफ ट्रेडिंग, यानी कोई भी बैंकिंग कंपनी या कोई भी बैंक ट्रेडिंग नहीं करेगा, है ना, माल खरीदने और बेचने का काम नहीं करेगा, है ना। ऐसा नहीं कि बैंकर को सुबह सुबह बोला कि जाओ मंडी जाओ, मंडी चले जाओ, बैंक अभी ब्रांच में तो काम कम है या ऑफिस में काम कम है, आप मंडी चले जाओ, वहां से कुछ वेजिटेबल्स फ्रूट खरीद के ले आओ और उनको बेचो, उससे प्रॉफिट आएगा, उससे बिजनेस ग्रो करेगा। नो, है ना, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल मना किया गया है कि कोई भी बैंक, है ना, कोई भी बैंक यहां पर गुड्स में ट्रेडिंग नहीं करेगा। No banking company shall directly or indirectly deal in buying or selling, bartering of goods except in connection with the realization of security given to held by it. इसका मतलब क्या हुआ? लास्ट वाली लाइन का मतलब समझिएगा। अब यहां पर क्या बोला गया है कि कोई भी कंपनी चाहे डायरेक्टली बात करें या इनडायरेक्टली बात करें, ना तो गुड्स का परचेज कर सकती है, ना सेल कर सकती है और ना बार्टरिंग कर सकती है कि गुड्स लिया और गुड्स दे दिया, है ना, कि तुम मुझे टोमेटो दे दो, मैं आपको पोटैटो दे दूंगा, है ना। इस, इसको, इस एक्टिविटी को बोलते हैं बार्टरिंग। ऐसा काम भी नहीं करना है, ये भी मना किया गया है। और लास्ट में बोला गया है कि ये चीज अलाउड है, है ना, आप यहां पर सेल कर सकते हैं, बाई कर सकते हैं। किस केस में? अगर यहां पर कोई, कोई इसका जो कनेक्शन है वो डायरेक्टली किससे है, आपने जो लोन दिया है सिक्योरिटी के रूप में आपके पास में कुछ कोई चीज रखी है। जैसे एक व्यक्ति है मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स गए किसके पास में? बैंक के पास में। उन्होंने बैंक को बोला कि मुझे लोन दे दो, तो बैंक ने इनको लोन दे दिया। बैंक ने बोला कि हम आपको लोन दे रहे हैं, लेकिन आपको हमारे पास में कुछ कोलेटरल रखना होगा, कुछ गिरवी रखना होगा। तो इसने बोला कि मेरे पास पचास जो बोरी हैं, पचास जो बोरे हैं वो अनाज के हैं, वो आप अपने पास रख लो और इसके अगेंस्ट में मुझे लोन दे दो। तो यहाँ पर जो मिस्टर एक्स हैं, मिस्टर एक्स ने जो पचास बोरे अनाज हैं वो हैंड ओवर कर दिया किसको, बैंक को, ठीक है। और बैंक ने इसके अगेंस्ट में लोन दे दिया मिस्टर एक्स को। और बैंक ने बोला कि अगर जब तुम ये अपना, अपना लोन बैंक को वापस कर दोगे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट के साथ में, अपना ये पचास बोरे अनाज ले जाना। लेकिन क्या हुआ कि यहां पर मिस्टर एक्स ने बैंक का ये लोन वापस नहीं किया, ना तो प्रिंसिपल अमाउंट वापस किया और ना ही इंटरेस्ट अमाउंट का रिपेमेंट किया। तो इस केस में अब बैंक के पास में ये राइट आ जाता है कि बैंक इन पचास बोरे अनाज को मार्केट में बेचकर अपने लोन की रिकवरी कर सकता है। तो यही वो लास्ट वाली लाइन बता रही थी, है ना, यही इसका मतलब है यहाँ पर। I hope इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। Chandan as a gold loan भी कह सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो इसका, इसमें आप कोई भी एग्जाम्पल उठा सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है सेक्शन नाइन। अगर हम यहां पर बात करें किसकी, सेक्शन नाइन की बात करते हैं, तो सेक्शन नाइन में डिफाइन किया गया है किसके बारे में, disposal of non banking assets, है ना। जो नॉन बैंकिंग एसेट्स हैं उनका डिस्पोजल, डिस्पोजल कितने दिन में करना है। जैसे, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझ लेते हैं, इसको जान लेते हैं। जैसे यही है मिस्टर एक्स, या मान लेते हैं मिस्टर ए, पर्सन चेंज कर देते हैं, है ना। यहां पर मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए यहां पर बैंक के पास में जाते हैं और बैंक को बोलते हैं कि आप मुझे यहां पर लोन दे दीजिए, और कौन सा लोन, होम लोन दे दीजिए, ठीक है। अब कोई भी व्यक्ति होम लोन क्यों लेता है? होम लोन इसलिए लेता है कि वो अपना एक घर बना सके, है ना, अपना एक घर का कंस्ट्रक्शन कर सके, तो इसलिए लोन लेता है। तो बैंक ने बोला कि हम आपको होम लोन दे देंगे, लेकिन जो आप अपना ये घर बनाएंगे, है ना, ये घर बनाएंगे, ये जो घर है ये मॉर्गेज रहेगा हमारे पास में, है ना। लोन तो ले जाओ, ये लोन जो है आपको यहां पर फाइव इयर्स में वापस कर देना है, किसको, बैंक को रिपेमेंट कर देना है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं, है ना, फाइव इयर्स में आपको रिपेमेंट कर देना है, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट बैंक को वापस कर देनी है, है ना। अगर आप ये ऐसा नहीं कर पाए तो हम आपके इस घर को बेचकर अपने पैसे की रिकवरी कर लेंगे, ये बैंक ने मिस्टर ए को बता दिया। अब उसके बाद में क्या हुआ, अब उसके बाद में यहां पर मिस्टर ए ने होम लोन ले लिया, ठीक है, और अपने घर का कंस्ट्रक्शन करा लिया, है ना। और यहां पर ये जो घर है ये यहां पर मॉर्गेज हो गया, यानी गिरवी हो गया किसके पास में, बैंक के पास में। अब बैंक ने यहां पर वेट किया और पांच साल तक, पांच साल के बाद में बैंक ने देखा, यहां पर फाइव इयर्स के बाद में बैंक ने देखा कि जो मिस्टर एक्स है ना तो उसने प्रिंसिपल अमाउंट और ना ही इंटरेस्ट अमाउंट बैंक को वापस किया। बैंक ने इसके पास नोटिस भेजा, लेकिन इसने नोटिस का भी कोई रिप्लाई नहीं किया और ना ही लोन का रिपेमेंट किया। अब उसके बाद में क्या हुआ, अब उसके बाद में बैंक ने इसको डिमांड नोटिस भेजा सिक्सटी डेज का, है ना, उसका इसने कोई रिप्लाई नहीं दिया। तो उसके बाद में अब बैंक ने क्या किया, इस घर को अपने पास एक्वायर कर लिया। यानी ये जो घर है अब किसके पोजीशन में आ गया, बैंक के बैंक के पोजीशन में आ गया। अब यहाँ पर इस एक्ट में, इस सेक्शन में यह बोला गया है, अब यहाँ पर बैंक के, बैंक के पास में घर है तो बैंक को इसको मार्केट में सेल करके अपने पैसे की रिकवरी करनी है, है ना। तो यहाँ पर इस सेक्शन में, सेक्शन 9 में यह बोला गया है कि ये जो घर बैंक के पोजीशन में आया है, ये बैंक के पास कितने दिन तक रह सकता है मैक्सिमम, या बैंक को इसको कितने दिन में, कितने दिन के अंदर इसका निपटारा करना है। तो यहाँ पर इस सेक्शन में यही बोला गया है कि ऐसी एसेट्स, है ना, ऐसी संपत्तियाँ जो बैंक की अपनी नहीं है, है ना, अपनी खुद की संपत्ति नहीं है, उसका डिस्पोजल यहाँ पर सेवन इयर्स के अंदर, सात साल के अंदर करना ही करना है। लेकिन इसमें कौन सी चीजें एक्सेप्ट कर दी गई हैं, एक्सेप्ट ओन प्रॉपर्टी, अपनी खुद की प्रॉपर्टी को छोड़कर। ऐसा हो सकता है जैसे कोई बैंक है, है ना, बैंक का जो हेड ऑफिस है वो उसकी खुद की प्रॉपर्टी है, तो उसके ऊपर ये एक्ट लागू नहीं होता। या बैंक की कोई ब्रांच है, है ना, बैंक की कोई ब्रांच है और ब्रांच, ब्रांच का पूरा का पूरा जो ओनरशिप है वो बैंक के पास है, है ना, उस बिल्डिंग के ऊपर जो मालिकाना हक है वो बैंक का अपना है, तो उस केस में ये सेक्शन उसके ऊपर इंप्लीमेंट नहीं होगा। अब कई बार ऐसा भी हो सकता है, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि बैंक यहाँ पर सात साल के अंदर, सेवन इयर्स के अंदर उस एसेट्स का डिस्पोजल नहीं कर पा रहा है, तो उस केस में यहाँ पर उसको स्पेशल रिक्वेस्ट करनी होगी किसके पास में, आरबीआई के पास में, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास में। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर नेक्स्ट फाइव इयर्स के लिए और परमिट कर सकता है कि आप इस प्रॉपर्टी को, आप इस एसेट्स को अपने पास में पांच साल तक और रख सक-, रख सकते हैं। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी इन पांच साल को तब एक्सटेंड कर, एक्सटेंड करता है जब उसे लगता है कि यहां पर जो डिपॉजिटर है, डिपॉजिटर का जो इंटरेस्ट है वो प्रोटेक्ट हो रहा है। उस केस में इसको पांच साल, फाइव इयर्स के लिए और एक्सटेंड कर सकता है। आई होप इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, अब अगर हम सेक्शन टेन बी की बात करते हैं, किसकी बात कर रहे हैं, सेक्शन टेन बी की बात करते हैं, banking company to be managed by whole time chairman. आप सभी को पता है कि आपने जितने भी, अ, पब्लिक सेक्टर बैंक देखे हैं उसमें एक चेयरमैन होता है। तो चेयरमैन के बारे में बताया गया है कहां पर, सेक्शन टेन बी में क्या बोला गया है कि बैंक में जो चेयरमैन होता है उसका जो कार्यकाल है, उसका जो यहां पर टाइम पीरियड है वो कितना हो सकता है, है ना। तो यहां पर बोला गया है कि every chairman of board of director who is appointed in whole time basis and every managing director not exceeding five years. यहां पर किसी भी चेयरमैन को, है ना, किसी बैंक में अपॉइंट किया गया है तो उसका जो कार्यकाल है, उसका जो टाइम पीरियड है वो फाइव इयर्स को एक्सीड नहीं करना चाहिए इन सिंगल टर्म।
है ना। तो ये बात कहाँ बोल दी गई है, ये बात सेक्शन टेन बी में समझा दी गई है, बता दी गई है। आई होप इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना चाहते हैं तो जल्दी से कमेंट करते जाइए और मुझे बताइए कि कोई बात अगर आपको समझ में नहीं आई है, कोई क्वेरी है तो पोस्ट कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, नेक्स्ट हम डिस्कस कर रहे हैं सेक्शन 11 के बारे में। सेक्शन 11 क्या बताता है, repayment as to be minimum paid up capital and reserve. जो सेक्शन 11 है वो बोलता है कि किसी भी बैंक की जो मिनिमम पेड अप कैपिटल है और रिजर्व है वो कम से कम कितना होना चाहिए। तो यहां पर जो डोमेस्टिक बैंक है उसके लिए 5 लाख और जो फॉरेन बैंक है उसके लिए 15 लाख, और अगर मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली में से कहीं स्टैब्लिश हो रहा है तो 20 लाख। ये एक्ट में डिफाइन किया गया है। लेकिन अगर हम एक्चुअल में बात करते हैं, है ना, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या बोलता है कि यहां पर कोई भी जो बैंक है, बैंक की जो, अ, नेटवर्थ है, अगर कोई नई बैंकिंग कंपनी स्टैब्लिश होना चाहती है इंडिया के अंदर, तो उसकी जो मिनिमम नेटवर्थ है वो कम से कम कितनी होनी चाहिए, 500 करोड़ होनी चाहिए। लेकिन ये बात कहाँ डिफाइन की गई है, ये बात इस सेक्शन में एक्ट में डिफाइन की गई है। तो अगर एक्ट के हिसाब से पूछा जाता है तो आपको ये आंसर यहाँ पर पुट करना है। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 12। सेक्शन 12 क्या बताता है, सेक्शन 12 यहां पर डिफाइन करता है regulation of paid up capital, subscribe capital, authorise capital and voting rights of share holder, है ना। तो जो कैपिटल स्ट्रक्चर है उसमें बोला गया है कि जो ऑथराइज कैपिटल है, सब्सक्राइब्ड कैपिटल है और जो पेड अप कैपिटल है उसका ratio four ratio two ratio one में होना चाहिए, है ना। और क्या बोला गया है कि जो सब्सक्राइब कैपिटल है वो यहां पर ऑथराइज कैपिटल के वन हाफ से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में अगर पेड अप कैपिटल की बात करते हैं तो वो सब्सक्राइब कैपिटल के वन हाफ से कम नहीं होना चाहिए। ये बात इसमें डिफाइन कर दी गई है। चलो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं, यहां पर बिल्कुल शॉर्ट में बता रहा हूं कि जो ऑथराइज कैपिटल क्या होती है, सब्सक्राइब कैपिटल क्या होती है और पेड अप कैपिटल क्या होती है। आगे आपको बहुत काम आने वाला है। तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले अगर हम ऑथराइज कैपिटल की बात करते हैं तो इंडिया के अंदर, भारत के अंदर जब भी कोई नई कंपनी फॉर्म होती है, जब भी कोई नई कंपनी बनती है, तो उस कंपनी को अपने दो पब्लिक डॉक्यूमेंट तैयार करने होते हैं, है ना। जो कंपनीज एक्ट 2013 है, कंपनीज एक्ट 2013 के तहत उसको दो पब्लिक डॉक्यूमेंट तैयार करने होते हैं। एक होता है एमओए और एक होता है एओए। जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कि what is the full form of MOA और what is the full form of AOA, इन दोनों का पूरा नाम क्या है, है ना। तो यहां पर और ये दोनों के दोनों जो डॉक्यूमेंट है वो कौन तैयार, किसके पास तैयार होते हैं, आरओसी के पास। आरओसी कौन होता है, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज, है ना। जब भी किसी कंपनी को, अगर आपको भी क-, कभी कोई नई कंपनी बनानी पड़ी तो आपको, अ, आरओसी के पास जाना पड़े-, पड़ेगा, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास जाना पड़ेगा। और जितनी भी कंपनी इंडिया के अंदर फॉर्म होती है उनके जो पब्लिक डॉक्यूमेंट है, इन दोनों को पब्लिक डॉक्यूमेंट के नाम से जाना जाता है।
क्या बोलते हैं इनको? पब्लिक डॉक्यूमेंट, है ना। कैसे डॉक्यूमेंट है? पब्लिक डॉक्यूमेंट है ये, है ना। तो यहाँ पर जो एमओए है और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है ना, मैं पूरा नाम भी आपको बताते चलता हूं। भार्गव, बहुत बढ़िया, थैंक यू। तो इसी तरीके से और आप सभी भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे क्या होगा कि यहाँ पर आपको इस तरह की जो वीडियोस होती हैं उसके जो नोटिफिकेशन है वो भी अभी आपके पास पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पर अगर हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की बात करें, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की बात करें, तो दोनों का पूरा नाम क्या है? एमओए का पूरा नाम है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और एओए का पूरा नाम होता है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। ये दोनों के दोनों डॉक्यूमेंट किसके पास रखे रहते हैं? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास रखे रहते हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करें, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं किसकी, जब कोई नई कंपनी फॉर्म होती है तो यहाँ पर उसको ये दोनों डॉक्यूमेंट तैयार करने होते हैं। जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है ये किसी भी कंपनी के मैक्रो के बारे में बताता है, उसके बाह्य एनवायरनमेंट के बारे में बताता है। लेकिन अगर हम आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन की बात करते हैं, ये किसी कंपनी के माइक्रो के बारे में डिफाइन करता है, यानी उसकी जो आंतरिक चीजें हैं, जो इंटरनल चीजें हैं, इंटरनल पॉलिसीज हैं, इंटरनल गाइडलाइंस हैं, उसके बारे में आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन डिफाइन करता है। तो यहाँ पर अगर हम किसी कंपनी का नाम क्या है, क्यों उस कंपनी को बनाया गया है, उस कंपनी की लायबिलिटी कैसी है, लिमिटेड है या अनलिमिटेड है, ठीक है, तो यहाँ पर उस कंपनी की कैपिटल कितनी है, ऑथराइज कैपिटल कितनी है, वो सारे मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में डिफाइन रहती है। तो यहाँ पर किसी भी कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में जिस कैपिटल के बारे में मेंशन किया गया है वो उस कंपनी की मैक्सिमम कैपिटल कहलाती है, है ना। वो क्या कहलाती है उस कंपनी की? मैक्सिमम कैपिटल कहलाती है। और यही उस कंपनी की क्या कहलाती है? ऑथराइज कैपिटल कहलाती है। तो जैसे मान लेते हैं कोई एक्स एक्स वाई जेड कंपनी है और इसकी जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में मेंशन की गई कैपिटल है वो 1200 करोड़ है। कितनी है? 1200 करोड़ है। तो ये इसकी ऑथराइज कैपिटल है। ये क्या हुई इसकी? ऑथराइज कैपिटल है। अब यहां पर ये जो एक्स वाई जेड कंपनी है, अब इसमें से क्या करेगी? मार्केट में अपने शेयर्स इशू करेगी, है ना। इसमें से जो कुछ कैपिटल है वो क्या करेगी? मार्केट में इशू करेगी। तो मान लेते हैं कि इसमें से यहां पर 600 करोड़ के जो शेयर्स हैं, शेयर एप्लीकेशन, शेयर्स नहीं शेयर एप्लीकेशंस, है ना। पहले तो मार्केट में क्या जाएंगे? एप्लीकेशन जाएंगे, है ना, फॉर्म भरेंगे लोग, पैसा जमा करेंगे कंपनी के पास में। जो मार्केट में एप्लीकेशंस जाएंगे, है ना, जिसके लिए मार्केट में जितने रुपए के एप्लीकेशंस इशू किए गए हैं वो कहलाती है उस कंपनी की इशूड कैपिटल। वो क्या है उसकी? इशूड कैपिटल। अब मान लेते हैं कि ये जो 600 करोड़ रुपए का पूरा का पूरा जो सब्सक्रिप्शन है वो बैंक उसके कंपनी के पास आ गया, लोगों ने पूरे 600 करोड़ रुपए के जो शेयर्स हैं वो सब्सक्राइब कर लिए, है ना। उसने बोला मुझे दो, मुझे दो, मुझे दो, सभी ने ऐसा बोला, ठीक है। सभी ने फॉर्म भर के पैसा उसमें फिल करके और अमाउंट के साथ में कंपनी के पास जमा करा दिए। तो मान लेते हैं कि यहाँ पर कंपनी के सारे के सारे जो शेयर्स हैं वो मार्केट में बिक गए, लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया, तो यहाँ पर पैसा कंपनी के पास आ गया, है ना, कितना, 600 करोड़, है ना। तो ये कहलाएगा सब्सक्राइब कैपिटल। ये कौन सा कैपिटल हुआ, सब्सक्राइब कैपिटल। अब यहाँ पर कंपनी ने अपना एक कट ऑफ प्राइस निकाला कि जिन लोगों ने इतने रुपए से, जैसे मान लेते हैं कंपनी ने अपना 400 रुपीस का कट ऑफ प्राइस निकाला कि जिन लोगों ने 400 रुपए से ऊपर हमारे शेयर का भाव कोट किया है, हमारे शेयर का जो भाव है वो 400 रुपये लगाया है या उससे ऊपर लगाया है, उनको तो हम शेयर्स देंगे, लेकिन जिन्होंने 400 रुपये से नीचे शेयर्स का जो प्राइस है वो कोट किया है, मेंशन किया है, उनको हम शेयर्स नहीं देंगे। और 400 रुपये से नीचे वाले अगर हम लोगों की बात कर लें, मान लें एग्जाम्पल के तौर पर, तो वो 300 करोड़ रुपए के ऐसे शेयर्स थे जिनका प्राइस 400 रुपये से नीचे था। तो कंपनी क्या करेगी, उन लोगों का पैसा उनको वापस लौटा देगी। तो यहाँ पर कंपनी ने 300 करोड़ रुपए पब्लिक को वापस लौटा दिए। तो यहाँ पर अब इस एक्सवाईजेड कंपनी के पास में कितना पैसा बचा, तो एक्सवाईजेड कंपनी के पास में फाइनल पैसा बचा 300 करोड़, है ना। अब ये जो 300 करोड़ रुपए कंपनी के पास में बचा फाइनल, इसके अगेंस्ट में यहां पर कंपनी ने जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया था, है ना, 400 रुपए से ऊपर का भाव लगाया था, उनको शेयर्स का अलॉटमेंट कर दिया। और जो शेयर्स पब्लिक के हाथ में चले गए और जो फाइनल पैसा किसके पास बचा, एक्सवाईजेड कंपनी के पास बचा, that is known as paid up capital, है ना। जिसके, जिस शेयर्स के लिए शेयर होल्डर ने पे किया है, that is known as paid up capital. क्या कहलाएगी वो, पेड अप कैपिटल कहलाएगी। क्लियर है, ठीक है। तो यहां पर किसके बारे में बोला गया है, paid up capital, subscribe capital और ऑथराइज कैपिटल के बारे में बोला गया है। तो जो ऑथराइज कैपिटल है, सब्सक्राइब कैपिटल है और पेड अप कैपिटल है, उसका रेशियो कितना होना चाहिए, four ratio four ratio two ratio one. तो ये हो जाएगा four ratio two ratio one. I hope सभी को क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पर भास्कर ने मुझे memorandum of association full form बताया है, रोहित राज ने भी यहाँ पर एमओए का मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएटेड नहीं, आ, रोहित दैट इज एसोसिएशन, बहुत बढ़िया रोहित। जो क्लास की टाइमिंग है वो इवनिंग में सेवन टू एट होती है, है ना, seven P M to eight P M के बीच में टाइमिंग रहती है, ठीक है। तो आप हम, हमारा ये सेशन डेली बेसिस पर सेवन पी एम पर ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हम तीनों पेपर कवर कर रहे हैं, PPB, AFB और LRB, तीनों पेपर कवर कर रहे हैं, तो आप इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 13। नेक्स्ट हम किसकी बात कर रहे हैं, सेक्शन 13 की बात कर रहे हैं। तो अगर हम यहां पर सेक्शन 13 की बात करते हैं तो restriction on commission brokerage discount issue ETC on the sale of shares. देखो, जब कोई भी बैंक मार्केट में अपने शेयर्स इश्यू कर रहा है तो उसको यहाँ पर कमीशन देना होगा, ब्रोकरेज देनी होगी या डिस्काउंट देना होगा। तो इस जो सेक्शन 13 है इसमें बोल दिया गया है, इसमें बताया गया है कि कोई भी बैंक अपनी पेड अप कैपिटल के 2.5% से ज़्यादा कमीशन या ब्रोकरेज नहीं दे सकता। मैक्सिमम जो ब्रोकरेज है, कमीशन है, वो कितना हो सकता है? 2.5% हो सकता है या इससे कम हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं होगा। क्लियर है सभी को? चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 14। सेक्शन 14 की बात करते हैं तो इसमें prohibition of charge on unpaid capital है ना, जो अनपेड कैपिटल है उसके ऊपर कोई चार्ज क्रिएट नहीं किया जाएगा। No banking company shall create any charge upon unpaid capital of, of the company and any such charge shall be invalid. Charge create करने का मतलब क्या हुआ? ऐसा नहीं है कि जो अनपेड कैपिटल है उसको अपने पास रखकर उसके अगेंस्ट में लोन इश्यू कर दिया गया है ना, ये बिल्कुल अलाउ नहीं है, है ना। तो ऐसे जो अनपेड शेयर्स होते हैं उसके ऊपर कोई भी बैंक, कोई भी बैंकिंग कंपनी आपको लोन नहीं देगी। चलिए बढ़ते हैं, ये नेक्स्ट ये क्वेश्चन है आप सभी के लिए। चलिए अब हम क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आप सभी के लिए, इन सभी क्वेश्चंस को जल्दी से अटेम्प्ट करते जाइए और बताइए कि what is the right answer of this question. पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए आ गया है कि जो Banking Regulation Act 1949 है डज नॉट अप्लाई टू, किसके ऊपर अप्लाई नहीं होता है। ये आपको इन चारों ऑप्शन में से सेलेक्ट करके बताना है कि जो Banking Regulation Act 1949 है वो इनमें से किसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। ऑप्शन ए कहता है primary agricultural credit society, option B कहता है cooperative land development banks, C कहता है state of Jammu and Kashmir, D कहता है only A and B. What is the right answer of this question? जल्दी से अटेम्प्ट कीजिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो अगर हम बात करते हैं इस क्वेश्चन की, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दैट इज डी। कौन सा है? डी इसका राइट आंसर है, क्योंकि जो Banking Regulation Act 1949 है ये जो प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटी है इनके ऊपर इंप्लीमेंट नहीं होता है, और जो कोऑपरेटिव लैंड डेवलपमेंट बैंक है इनके ऊपर भी इंप्लीमेंट नहीं होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए रेडी हो जाइए और बताइए कि what is the right answer of this question. इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। A banking company can't hold any immovable property however acquired except such as is required for its own use for a period longer than 7 years as per which of the following section of Banking Regulation Act 1949. That is section 9, that is section 17, that is section 18, that is section 24. What is the right answer? जल्दी से बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो अगर हम यहाँ इसके बारे में तो अभी कुछ देर पहले मैं आप सभी को डिफाइन कर रहा था, सभी को मैंने बताया था इस सेक्शन के बारे में कि कोई भी बैंक अपने पास में जो प्रॉपर्टी है उसको सेवन ईयर से ज़्यादा होल्ड करके नहीं रख सकता। तो ये डिफाइन किया गया है कहाँ पर, ये डिफाइन सेक्शन नाइन में कर दिया गया है। तो सेक्शन नाइन में बताया गया है कि यहाँ पर कोई भी जो बैंकिंग कंपनी है वो अपने पास में सात साल से ज़्यादा किसी भी इमूवेबल प्रॉपर्टी को होल्ड करके नहीं रख सकती। पलक, ये आपको लॉ ऑफिसर में भी काम आएगा, JAIIB CAIIB के एग्जाम में काम आता है, बैंक प्रमोशनल एग्जाम में भी ये काम आता है। तो अगर आप I B P S S O law officer की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आप इसको पढ़ सकते हैं। ये लेक्चर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, a chit fund company wants to open FDR of rupees ten crore for three years, what will be course of action by a branch, है ना। तो यहां पर एक क्वेश्चन आप सभी के लिए है। एफडीआर का पूरा नाम है फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट, है ना। एक चिटफंड कंपनी है, वो बैंक में तीन साल, तीन साल के लिए दस करोड़ रुपए की एफडी ओपन करना चाहता है। तो आपको बताना है कि इस केस में जो, अ, बैंक ब्रांच है उसका कोर्स ऑफ एक्शन क्या रहेगा। ऑप्शन ए कहता है branch will issue FDR, B branch will issue FDR after head office consent for bulk deposit. उसके बाद में ऑप्शन सी कहता है bank will not issue as RBI directive do not allow FDR in the name of chit fund companies. Option D कहता है branch may open FDR but for only one year. तो राइट आंसर इसमें से क्या होगा, जल्दी से अटेम्प्ट कीजिए इस क्वेश्चन को और बताइए कि what is the right answer. तो अगर हम यहां पर राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा यहां पर bank will not issue RBI directive not allow FDR in the name of chit fund company. किसी भी चिट फंड कंपनी के नाम पर कोई भी बैंक, कोई भी बैंक ब्रांच एफडीआर ओपन नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि यहां पर जो चिट फंड कंपनीज इंडिया में काम कर रही हैं, चिट फंड कंपनी जो इंडिया में काम कर रही हैं वो परमिशन लेती हैं स्टेट गवर्नमेंट से। और यहां पर जो चिट फंड कंपनीज होती है इनका सोर्स ऑफ फंड्स क्या है, इनके पास पैसा कहां से आ रहा है, है ना, इनके पास इनकम कहां से जनरेट हो रही है, ये आप कभी फाइंड नहीं कर पाएंगे, ये कभी आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे। इसीलिए मना किया गया है, है ना, अलाउ नहीं किया गया है कि कोई भी चिट फंड कंपनी के नाम पर कोई एफडीआर ओपन नहीं होगी। चलो बढ़ते हैं आगे। ये क्वेश्चन तो बहुत इजी है आप सभी के लिए। क्वेश्चन को जल्दी से पढ़िए और बताइए कि what is the right answer. ऐसे क्वेश्चन को तो गोली मारने के आदेश होते हैं, तुरंत देखते ही, है ना, अटेम्प्ट करना है ऐसे क्वेश्चन को। हलवा क्वेश्चन होते हैं ऐसे, है ना। Mutilated note is one which is A half note, B altered note, C mismatch note, D whose portion is missing, है ना। आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है।
जल्दी से जल्दी से टाइम कीजिए और बताइए कि what is the right answer of this question. तो अगर हम यहाँ पर म्यूटिलेटेड नोट की बात करते हैं तो म्यूटिलेटेड नोट्स को कह सकते हैं कटे फटे नोट, है ना। कैसे नोट होते हैं? कटे फटे नोट होते हैं। तो यहाँ पर ऐसा नोट जिसका एक पोर्शन मिसिंग है, है ना, ए, ए, एक ऐसा नोट जिसका क्या है, कुछ पोर्शन मिसिंग है, ऐसे नोट्स को म्यूटिलेटेड नोट्स के नाम से जाना जाता है। वैलिड होते हैं, इनवैलिड नहीं होते। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, a director of a banking company other than its chairman और whole time director by whatever name called can't hold office continuously for a period exceeding. यहां पर जो बैंकिंग कंपनी का जो डायरेक्टर है, है ना, जो बैंकिंग कंपनी का डायरेक्टर है अदर देन इट्स चेयरमैन, वो लगातार कितने समय तक अपनी पोस्ट पर बने रह सकता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए कहता है थ्री इयर्स, ऑप्शन बी कहता है फाइव इयर्स, ऑप्शन सी कहता है टेन इयर्स और ऑप्शन डी कहता है टू इयर्स। तो जल्दी से बताइए कि what is the right answer of this question. तो अगर हम यहां पर राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, दैट इज फाइव इयर्स। कितने साल के लिए? पांच साल के लिए अपॉइंट किया जा सकता है, इससे ज्यादा वो लगातार इस पोस्ट पर बने नहीं रह सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, under section 13 of Banking Regulation Act 1949 on issue of equity shares the maximum amount payable by a banking company by way of brokerage commission या डिस्काउंट या रेम्यूनरेशन, वो मैक्सिमम कितना हो सकता है? 1% of paid up value of such shares, B 2.5% paid up value of such share, C 2.5% of application money या D none of the above. जल्दी से बताइए कि what is the right answer of this question, है ना। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, अभी कुछ देर पहले मैं, मैंने आप सभी को बताया था इसके बारे में, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, 2.5% of paid up value of such share. अगला क्वेश्चन है, under section 15 of Banking Regulation Act 1949 a banking company can pay dividend on its shares. कोई भी जो बैंकिंग कंपनी है वो यहां पर डिविडेंड पे कर सकती है। किस किस उन पहले उसको कौन सी वो चीजें हैं जो रियलाइज करनी पड़ेगी, उनको हटाकर जो अमाउंट निकल कर आएगा उसके ऊपर डिविडेंड पे करेगी। डिविडेंड क्या होता है, है ना, जो डिविडेंड है वो क्या होता है, डिविडेंड होता है प्रॉफिट को जब आप डिवाइड करते हैं total number of outstanding share से, है ना, तो डिविडेंड निकल के आता है, या इसको हिंदी में बोलते हैं लाभांश, है ना, लाभ का अंश यानी पार्ट ऑफ प्रॉफिट, इसको डिविडेंड बोलते हैं, ठीक है। तो जब कोई भी बैंकिंग कंपनी डिविडेंड बांटती है, पार्ट ऑफ प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करती है अपने शेयर होल्डर को, तो यहां पर इनमें से वो कौन सी चीजें हैं जिनको माइनस कर लिया जाता है, रियलाइज कर लिया जाता है प्रॉफिट में से, तब डिविडेंड बांटा जाता है।
है ना। All its capitalised expenses have been written, बिल्कुल सही है। It has adequately provided for bad debts, ये भी सही है। It has as adequately provided for depreciation in the in value, uh, in value of its investment, ये भी सही है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। तो यहाँ पर अगर हम राइट आंसर की बात करें तो ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। संदीप बिल्कुल लगातार सही आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो वन रुपी नोट्स है बियर द सिग्नेचर ऑफ, एक रुपए के नोट के ऊपर किसके सिग्नेचर होते हैं? ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए कि एक रुपए का जो नोट होता है उसके ऊपर सिग्नेचर किसके होते हैं? फाइनेंस मिनिस्टर के, गवर्नर ऑफ आरबीआई के, secretary of minister, ministry of finance या D deputy governor of RBI. What is the right answer of this question? इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। तो एक रुपए का जो नोट होता है उसके ऊपर जो सिग्नेचर होते हैं वो फाइनेंस मिनिस्ट्री में जो सेक्रेटरी होते हैं, secretary of, uh, ministry of finance, उसके सिग्नेचर उसके ऊपर किए जाते हैं। एक रुपए के नोट को छोड़कर दो रुपए से लेकर दो हजार रुपए तक के जितने भी नोट आते हैं उसके ऊपर सिग्नेचर होते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर के, है ना, जो आरबीआई के गवर्नर होता है उसके सिग्नेचर होते हैं। आई होप ये बात।